इस वीडियो में पूरा Live Demo, पूरा प्रोसेस बता देंगे कैसे CA new course में आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन करोगे, सारा डाउट क्लियर कर देंगे। आर्टिकलशिप में CA new course में तभी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, चाहे सीए डायरेक्ट एंट्री से या सीए फाउंडेशन रूट से, जब तक आपका सीए इंटरमीडिएट का बोथ ग्रुप क्लियर नहीं होता है। क्लियर हो जाने के बाद आपको आईटीओसी कंप्लीट करना होता है, उसका सर्टिफिकेट अपलोड कर देना होता है, उसके बाद ही आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो।
मतलब अब तक ये समझे कि हमारा इंटरमीडिएट क्लियर होना चाहिए, चाहे सीए फाउंडेशन रूट से या डायरेक्ट एंट्री रूट से, उसके बाद ही हम लोग आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। साथ में आईटीओसी कोर्स का सर्टिफिकेट भी अपलोड।
जब आप लोग सर्टिफिकेट अपलोड कर दोगे, उस सर्टिफिकेट अपलोड होने में भी समय लगता है सात से दस दिन। जब सक्सेसफुल वहाँ पे अपडेट हो जाएगा उसके बाद ही आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। आईटीओसी सर्टिफिकेट कैसे अपडेट करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब सर्टिफिकेट अपलोड हो जाएगा, सक्सेसफुल हो जाएगा, अपडेट करने के बाद एक ही दिन में नहीं होता है, लगता है छः सात दिन अपडेट होने में, हो सकता है चौबीस घंटा, हो सकता है अड़तालीस घंटा लगे, हो सकता है सात दिन लगे, आपको इंतजार करना होगा। जब अपडेट हो जाएगा उसके बाद एसएसपी पोर्टल पर लॉगिन करना है। आपके सामने Articleship एप्लीकेशन फॉर्म एक सौ दो और एक सौ तीन शो करेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग Articleship एप्लीकेशन फॉर्म एक सौ दो और स्लैश एक सौ तीन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। बस आप लोग वीडियो को पूरा देख लीजिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। जैसे ही आप लोग Articleship फॉर्म एक सौ दो और एक सौ तीन पे क्लिक करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा, नहीं तो डाउट आएगा ही आएगा, मुझे पता है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। यहाँ पे आपको नाम लिखना होगा, पापा मम्मी या नहीं तो, तो मैं इस स्टूडेंट्स का पापा का नाम यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। जैसे ही पापा का नाम लिखते, इसके नीचे में कब से आप लोग आर्टिकलशिप स्टार्ट कर रहे हो, जिस दिन ये आर्टिकलशिप फिल कर रहे हो ना उस दिन का डेट दे सकते हो या उससे बैक डेट दे सकते हो, उसके आगे का डेट नहीं दे सकते कब से आप लोग आर्टिकलशिप स्टार्ट कर रहे हो। इस डेट के बारे में एक बार जरूर अपने प्रिंसिपल से बात कर लेना, पूछ जरूर लेना कि सर कौन सा डेट डाले, आप जो डेट यहाँ पे लिखना चाहते हो क्या प्रिंसिपल अलाउ कर रहे हैं या नहीं कर रहे, एक बार बात कर लेना। या तो आप जिस दिन आर्टिकलशिप का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो वो डेट लिख सकते हो, उसके आगे का डेट नहीं लिख सकते, या नहीं तो बैक डेट में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, डाउट क्लियर हुआ। उसके बाद मेंबरशिप नंबर लिखने के बाद गेट डिटेल इस पर क्लिक करना है। जैसे ही गेट डिटेल पे क्लिक करोगे तो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा, नेम ऑफ the member का नाम आ जाएगा। इसके नीचे में आपको सेलेक्ट करना होगा, फॉर्म ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही सेलेक्ट का ऑप्शन क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे फॉर्म का नाम आ जाएगा, ठीक है। तो इसको सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे क्लियर लिखा है दो साल का आर्टिकलशिप है, ठीक है। अब यहाँ पे कौन सा डेट दे, तो मेरे हिसाब से जिस दिन आर्टिकलशिप का जो रजिस्ट्रेशन वाला डेट दियो ना, सेम डेट यहाँ पे आप दे सकते हो। जब ये डेट देने के बाद उसके बाद नीचे में सबमिट करने का ऑप्शन है, तो आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। ध्यान से बातें को सुनते रहिए।
जैसे ही सबमिट करते हो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। आप चाहो तो डाउनलोड पीडीएफ कर सकते हो। उसके बाद साइड में अब आपका Articleship Registration स्टार्ट होगा। आप चाहो तो पीडीएफ को डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हो, कुछ करने का जरूरत है नहीं। इसके बाद साइड में आपको Articleship Registration जो शो कर रहा है ना, उसको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग Articleship Registration पे क्लिक करते हो, न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। यहाँ से आपका आर्टिकलशिप का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया। उसके बाद सीधा स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पे पापा, मम्मी, हस्बैंड, जिसका भी एड्रेस देना चाहो तो वहाँ पे नेम लिख करके उसका डिटेल एड्रेस, फिर उसके बाद उनका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, पूरा सब कुछ सही डिटेल यहाँ पे फिल करना है। तो ये स्टूडेंट का मैं पापा का नंबर, पापा का ईमेल आईडी और पापा का एड्रेस पूरा डिटेल में यहाँ पे फिल कर देता हूँ। ये पूरा डिटेल फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करते हो, इसके बाद फिर आपको सीधा का सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। नेक्स्ट पे जैसे क्लिक करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे फिर से नया डैशबोर्ड शो करेगा। तो ध्यान से बातें को सुनते रहना है। फर्स्ट पॉइंट बोल रहा है कि अगर आप आर्टिकलशिप जो आर्टिकल हो कि आप आर्टिकलशिप जो करने जा रहे हो, इसके अलावा क्या आप अदर बिजनेस एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो या ऑक्यूपेशन में इन्वॉल्व हो during articleship period, then yes, otherwise no. Second वाला पॉइंट में क्या है कि आप आर्टिकलशिप कर रहे हो, इसके अलावा साथ में अदर कोई कोर्स स्टडी कर रहे हो, एकेडमी या professional, then yes, otherwise no. देखो ज़्यादातर स्टूडेंट्स बिजनेस तो कर नहीं रहेंगे तो नो लिखेंगे पहले वाले में। दूसरे वाले में अगर उनका ग्रेजुएशन चल रहा है और तो ऐसे केस में यस लिखेंगे। इसके अलावा जैसे ही यस लिखेंगे उसके बाद एक अलग सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। यहाँ पे रुक जाएगा आपका Articleship Registration process. फिर अपने कॉलेज प्रिंसिपल से वहाँ पे साइन करवा के लाओगे, फिर यहाँ पे अपडेट करोगे, उसके बाद आए का प्रोसेस कंटिन्यू करोगे, तब तक आपका एप्लीकेशन पेंडिंग में चला जाएगा। आप चाहो तो बाद में भी 112 फॉर्म बाद में भी फिल कर सकते हो। टोटली आप पे डिपेंड करता है, आपका डिसीजन, आपको जो करना वो कर सकते हो। यहाँ पे मैं नो नो सेलेक्ट करके मैं तो वीडियो बना रहा हूँ, तो नेक्स्ट पे आएगा प्रोसेस कंटिन्यू करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, I agree पे क्लिक करना है। इसके बाद क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करोगे इसके बाद आपका आर्टिकलशिप के लिए रजिस्ट्रेशन हो गया। अब प्रिंसिपल अप्रूव करेंगे। यहाँ पे डाउनलोड फॉर्म 102 पीडीएफ आ रहा है, तो आप चाहो तो डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। प्रिंसिपल ही अप्रूव करेंगे, ज़्यादा जानकारी के लिए प्रिंसिपल से बात कर लेना। आपका काम यहाँ तक था, समाप्त हो गया। यही रहा Articleship Registration process. कोई भी एडिशनल डाउट हो, मुझसे बातें करना चाहते हो तो आप सीधा का सीधा मुझे मैसेज कर सकते हो Chartered Studies के इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम पे सर्च करना है Chartered Studies, या इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखो अगर आपको वीडियो से हेल्प मिला होगा तो प्लीज़ स्टूडेंट्स चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, क्योंकि यूट्यूब पे एकमात्र ऐसा चैनल है Chartered Studies जो कि सीए रिलेटेड सबसे पहले अपडेट करता है। प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।